जैहीं दोस्तों आप सब के लिए एक गुड़ नीज है अगर आप सब अभी भी अगर सूर रहे थे तो उठ जाईए और तयारी में लग जाईए क्योंकि बिहार करमचारी चायन आयोक का जो प्रारणभीक इक्जाम होने बजा रहा है वो अपने नियत समय पर ही होगा एनि ज मिया है बिहार करमचारी और जो प्रार्णभीक परिक्षा है तृतिय अश्णात अस्थ्रिय है यह दिया गिया है कि विज्ध्यापन संख्या 1र 2020 त्रितय अस्थ्लिएम उक्त प्रारंबिक पर्तियुक्ता परिक्षा 2022 दिनांग 23-12-2022 और 24-12-2022 को नीरधारित है उक्त परिक्षा है तुँ अभी अर्थियों के परवेश पत्र सिग्र ही आयों के वेफ साइट पर अप्लोड कर दिया जाएंगे ठीक है ऐसी सुचना प्राप्त हुई है कि कुछ असामाजिक तत्वो द्वारा शोसल मीडिया पर उक्त परिक्षा के अस्थागित होने किती बढ़ाया जाने आदी शम्मंदी अफवाहे फैलाई जा रही है जैसा कि देख रहे थे कि बीच में लागतार अफवाहे जो आ रहा था इडिट करके डेट को यहां इडिट कर दि किनों का समय है यहां से भी आप एक अच्छा इस्कूर कर सकते हैं कि सोसल मीडिया पर परिचारित उक्त अफवाहे पुंत अश्रत्य ब्रामक और तत्यहीन है यह आज कहीं नोटीपी के सनिया डेट देख सकते हैं साथ बारा दोहजार बाईस करा है कि भरामक और तत्यहीन अफवाहों पर ध्यान नहीं दे ऐसी जो भरामक और असत्य है इस पर मतला कि ध्यान नहीं दे ठीक है वरन आयोग के अधिकारिक बेब साइट जो बिहार एससी बिहार डोट जी ओवी डोट इन पर अंकित सुचना पर ही विश्वास करें कहाने का जा रहा है कि जो परिक्षा होगी कब होगी तो 23 और 24 जो दिशंबर है उसमें परिक्षा ले लिया जाएगा तो अभी भी आपके पास 15 दिनों का समय है यहां से भी आप डेली 10-12 घंटा तैयारी करकर के एक अच्छा स्कूल कर सकते हैं तो जैसा कि आपको पता होगा कि इस चैनल पर हमने क्या किया था कि एस्पीडी जो था और लुसेंट का जो था एसपीडी करेंट एफियर से और लुसेंट साइंस कल से शुरू करने जा रहे हैं फीजिक्स केमेस्टी और बायो क्योंकि यहां से हमें 25 कुश्टन देखने को मिलेगा इससे पहले एंसी आटी का जो भी था साइंस एंट टेकनोलोजी फिजिक्स केमेस्ट्री और बायो सब मतलए कि दस वीडियो में हम कवर करा चुके थे तो लगतार यहां से अब क्या होगा कि लगतार एक दिन में दो तीन वीडियो आते रहेगा जो इंपोर्टेंट कुस्चन होगा उसे भी हम इसमें कवर कर देंगे 10-15 जो कुस्चन होगा डेली हम अपने तरफ से तैयारी करेंगे उसको सेट करेंगे कि कौन कुस्चन है जो जीएस का एक्जाम में आ सकता है ठीक है तो पढ़ते रहिए अपना ख्याल रखिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में धन्यवाद